अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। ये नया एपिसोड है डिजिटल चर्चा का। मैं एक नई किताब पढ़ रही हूँ आइंस्टाइन्स ग्रेटेस्ट मिस्टेक्स। ये है Einstein, Albert Einstein के बारे में, जो एक फिजिसिस्ट हैं, जो एक शाखा होती है विज्ञान की फिज़िक्स, उसमें उनका जो योगदान है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है और उसके लिए उनको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला हुआ है। और आप वेल गूगल कीजिए उनको और उनके बारे में और भी ज़्यादा पढ़िए, Albert Einstein. और ये जो किताब है, इनके जो इस किताब के जो लेखक हैं वो आ, मैं उन्हें जब मेरी जर्मनी में कॉन्फ्रेंस थी तब मिली थी और तो मैंने ये किताब ख़रीदी थी। और ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग किताब है क्योंकि हम हमेशा Einstein का जो नाम है वो मतलब एक सुपर हीरो की तरह हमने हमेशा उनको देखा है, जो जिन्होंने जो उनका काम है, जो जैसे कि मतलब उनकी उनकी बुद्धि है, उनका नॉलेज है, वो बहुत ही ज़्यादा एक सुपर हीरो की तरह है हमारे लिए, कि बहुत ज़्यादा इंस्पायरिंग है। और इस किताब में उनकी कहानी है, लेकिन वो कहानी पढ़ के मैं एक्चुअली वो किताब मैंने शायद पाँच या दस पन्ने हुए, अभी मैंने पूरी पढ़ी नहीं है वो किताब, लेकिन उसमें जो एंगल वो जो ले रहे हैं लेखक वो बहुत इंटरेस्टिंग है। तो वो उसमें आप जब देखेंगे Albert Einstein की कहानी कैसे शुरू होती है, एक बहुत ही अलग इंसान, बहुत ही स्पेशल इंसान जिनके पास जो उनकी जो बुद्धिमत्ता थी वो बहुत ही ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग थी और उनके जो हालात थे वो ऐसे ही थे कि बहुत लोग उनसे मतलब रिलेट करेंगे। जैसे उनकी पैदाइश हुई ऐसे घर में जहाँ उनके माँ बाप के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, तो कैसे उन्होंने फिर आ, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था फ़िज़िक्स में, आ, विज्ञान में। कैसे आगे जब वो जाते हैं, जब उनको नौकरी मिलती है तो उनमें एक बहुत ज़्यादा एरोगेंस हो जाता है। उनको जब वो एक्चुअली यूनिवर्सिटी में जब पढ़ रहे थे तो आ, उस वक्त उनको पता था कि मैं मतलब मेरा दिमाग बहुत अच्छा है, तो उन्होंने बहुत सारे टीचर्स के साथ जैसे हम बोलेंगे पंगा ले लिया था क्योंकि उनको लगता था कि मैं बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट हूँ। लेकिन उस ज़माने में क्या होता था, ये अठारहवीं सदी की बात है, उस ज़माने में ये था कि जब आप, और अभी भी होता है कि जब आप यूनिवर्सिटी छोड़ के जब आगे आ, काम करने या आगे और पढ़ाई करने जाते हैं तो रेफरेंस बोलते हैं उसको कि आपके साथ जो लोग जिन्होंने काम किया है या उन जिन्होंने आपके साथ पढ़ाई की है वो आपके बारे में बता सकते हैं कि आप कैसे इंसान हैं। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब आप किधर काम करने जाते हैं तो आपके जो पहले पुराने जो काम जो ऑफिस वाले हैं वो दो या तीन लोग आप चुनते हैं कि जो आप बता सकते हैं दूसरों को कि ये मेरे बारे में अच्छी बातें लिख रहे हैं, ताकि जो दूसरे आपके जो एम्प्लॉयर हैं जो आपको नौकरी देंगे वो उनकी बातें सुनकर उनको ये लगेगा कि अच्छा ये इंसान के बारे में लोग अच्छी बातें कर रहे हैं तो इसका मतलब हमारी कंपनी में भी ऐसे इंसान की ज़रूरत है। तो उनको उस वक्त रेफरेंस की ज़रूरत थी जब उनको यूनिवर्सिटी से निकल के जाना था जॉब के लिए, और जो मेन टीचर्स थे जो उनके बारे में कुछ अच्छा बोल सकते थे उन्होंने उसको उनको वो ख़त देने से मना कर दिया क्योंकि उनका एक इतना ईगो था उस वक्त। तो अगर उनका वो ईगो नहीं होता उस वक्त तो अच्छे लेटर करके मिलके वो बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिल हो जाते और उनकी रिसर्च वैसे ही चलती रहती और उनकी कहानी जैसी थी वैसी चलती रहती। लेकिन क्या हुआ कि उनको लेटर नहीं मिला और उसके बाद में लेटर ना मिलने की वजह से उनको किधर नौकरी नहीं मिल रही थी। उसके बाद में उनके माँ बाप भी तंग आ रहे थे कि नौकरी नहीं मिल रही है, इतना तुमको पढ़ाया है, तो वो करके कोई कैसी भी करके एक छोटी नौकरी ले लेते हैं। और आगे जाके अभी इस पार्ट में मैं अभी तक किताब पढ़ रही हूँ और आगे जाके उनकी कहानी एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग एक एंगल ये है कि ये कहानी शुरू होती है उनके आखिरी दिनों की, कि कैसे वो जब प्रिंसटन यूनिवर्सिटी जो बहुत बड़ी अमरीकी यूनिवर्सिटी है उधर जब वो आते जाते थे तो लोग उनको मतलब एक जैसे हम किसी फिल्म के स्टार को देखकर बोलते हैं कि अच्छा वो देखो हम ऑटोग्राफ लेते हैं, तो वैसे ही उनकी एक इमेज बन गई थी कि लोग उनको देखकर बहुत खुश होते थे कि हाँ हमने सुना है कि इन्होंने वो फ़िज़िक्स की वो थियरी बनाई है वगैरह वगैरह। लेकिन एक बात जो उस वक्त लोगों ने ज़्यादा नोटिस नहीं की थी वो ये था कि Einstein ने Einstein ने कोई नया काम नहीं किया था। उन्होंने जो अपनी वो थियरी ऑफ रिलेटिविटी है, जो उनका जो टॉपिक था जिनकी वजह से उनको नोबेल पीस प्राइज़ मिला था, उनके बाद में उन्होंने जो नए वैज्ञानिक थे उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, ना कि सिर्फ कि ओ Einstein इतने बड़े हैं और उनकी कहानी कैसी होगी वो, लेकिन ये कहानी एक ऐसे इंसान की कहानी है जो लाइफ में वैसे ही स्ट्रगल के बाद में कैसे उसको शोहरत मिलती है, लेकिन वो शोहरत मिलने के बाद में भी क्या होता है। जब हम कोई अवार्ड जीत लेते हैं तो पूरी ज़िंदगी हम उसी अवार्ड के ऊपर नहीं बिता सकते हैं। फिर हमारा सवाल ये होता है कि अच्छा ये कर लिया है, अब आगे क्या करेंगे। जैसे अब मास्टर्स हमने कर लिया है, लेकिन ये है कि मास्टर्स के बाद में जितना हमको जानना है ज़रूरी नहीं कि हमें वो सब आता है। तो मैं आज सुबह ही कुछ चीज़ें देख रही थी और मुझे ऐसे लगता था कि इतनी सारी नई चीज़ें हैं कि मुझे और फिर से कुछ ना कुछ आ, कोई प्रोग्राम या कुछ शुरू करना होगा मेरे खुद को, मेरे खुद के सीखने के लिए। आ, तो ये सोचते सोचते मैं सवाल मेरे दिमाग में ये था कि हम दूसरे भी हमारे जो सवाल कभी आते हैं तो वो DHP के पेज के थ्रू तो उसमें लोग पूछते हैं कि कैसे हम बच्चों के लिए कैसे तालीम उनके लिए इंटरेस्टिंग बनाएँ, उनके लिए दिलचस्प बनाएँ कि अगर वो लोग स्कूल में जाना पसंद नहीं करते हैं स्कूल जाना तो फिर हम क्या करें। और मैं ये सवाल सोच रही थी और इसके बाद में आज मैं थोड़ा सा उस टॉपिक पे बात करूँगी, लेकिन इसके बाद में मैं आपके लिए एक सवाल भी है, उसको चैलेंज समझिए या एक सवाल जिसके बारे में सोचने के लिए आप ये दो तीन दिन लीजिए और हमको मैसेज ज़रूर भेजिएगा DHP Foundation के वेब पेज के ऊपर। मैं ये सोच रही थी कि जब हम बच्चों से डील करते हैं तो हमेशा एक आ, उनको पूछते हैं कि आपको क्या बनना है, तो वो हमेशा बोलेंगे कुछ you know actor बनना है या पुलिस हमको बनना है। तो ये हम बोलेंगे एस्पिरेशन। एस्पिरेशन का मतलब कि आकांक्षा, कि आपके दिमाग में एक मतलब एक दिल में तमन्ना होती है, आपके दिमाग में आपके खुद के लिए एक आकांक्षा होता है, एक गोल होता है कि मैं, मुझमें ये काबिलियत है कि मैं ऐसे काम कर सकता हूँ। हम उनको सिखाते क्या हैं और मतलब एक डिस्कनेक्ट है, एक कुछ टूटा हुआ है उनकी इस समझ में और फिर आगे जो होगा उसमें, कि जब बच्चे बोलते हैं पुलिस और ये वो हमको जब बनना है तो हम सबको लगता है कि सभी ये बोलेंगे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, लेकिन असली में उनको दिखता क्या है कि वो जो भी पढ़ते हैं उनके आसपास ऐसे क्या हैं, कौन रोल मॉडल्स हैं उनके, कि उनको देख के लगेगा कि अच्छा मैं अगर पुलिसमैन अगर मुझे बनना है तो पुलिस बनने के लिए ऐसा कौन है मेरे पास जिससे मैं बात कर सकता हूँ। तो बच्चों में अगर आप उनको स्कूल, और मेरे खुद के लिए भी यही था कि मैं अगर अभी भी अगर ऐसा कुछ पढ़ती हूँ जिससे मुझे लगता है कि मैं ये क्यों पढ़ रही हूँ, इसका मेरी ज़िंदगी से क्या लेना देना है, तो जब उस एंगल से चीज़ें देखते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो हमको लगता है कि इसका फ़ायदा क्या है। मुझे मैथ्स में ऐसा लगता था, वो साइन कॉस वगैरह जब पढ़ते थे तो हमेशा ये लगता था कि इसको पढ़ने का फ़ायदा क्या है, इसको मैं कैसे इस्तेमाल करूँगी। फिर इंडियन सिस्टम से जब मैं ब्रिटिश सिस्टम में पढ़ने लगी तो उधर जो पढ़ाई है उसमें ये है कि उसमें आप रट नहीं सकते हैं, उसमें अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप उसको एग्ज़ाम में लिख भी नहीं पाओगे। और मुझे उस वक्त स्कूल जाना बहुत पसंद था क्योंकि जो भी चीज़ें मैं पढ़ रही थी उसका डायरेक्ट मुझे समझ में आ रहा था कि इस चीज़ का एक्चुअली इसका इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। तो हमारे जो स्कूल का सिस्टम एक चीज़ है, लेकिन घर में भी हम ऐसा क्या कर रहे हैं कि हम बच्चों को ये समझा पा रहे हैं कि वो अपनी ज़िंदगी के साथ कुछ और अलग कर सकते हैं। हमारे माहौल में क्या होता है, हमारे समाज में क्या होता है कि अगर कोई कुछ अलग कर रहा है सबसे पहले उसकी क्रिटिसिज्म होगी, उसकी निंदा होगी, वो सब करेंगे। दूसरी चीज़, अगर कोई कुछ अच्छा करेगा तो उसमें बहुत एक जेलसी का भी एलिमेंट है, जलन होती है लोगों को। तो जब हम अपने घरों में ऐसी बातें करते हैं, बच्चों को बस यही क्या तो निंदा या फिर जलन की बातें करते हैं, तो वो कैसे कोई उनके पास अगर कोई लोग हैं आसपास जो कुछ अलग कर रहे हैं तो वो कैसे उनसे, कैसे उनका एक, जैसे मैं बोलूँगी कि इस्तेमाल कीजिए ऐसे लोगों का, ताकि वो और लोगों को बता सके कि ये अलग काम भी हम कर सकते हैं, कि हम काम कर सकते हैं, हम पैसा कमा सकते हैं, हम घर बार सब देख सकते हैं और हम ऐसा काम भी कर सकते हैं जिसमें हमें हमें खुशी मिले। और हम, और सबके दिल में एक ये तमन्ना होती है कि हाँ मुझे ऐसा काम करना चाहिए कि जिसमें सब देखकर कहें कि हाँ ये बहुत अच्छा इंसान है, कि हमें भी समाज के लिए कुछ करने का मौका मिल रहा है। ये सारी चीज़ बच्चों में होती है, लेकिन ये उनके जो बड़े होने का वो जो टाइम होता है उनमें आहिस्ता करके ऐसी चीज़ें हम क्या कर रहे हैं कि हम ये भावना उनके अंदर से निकाल रहे हैं। तो हमको लगता है कि हम बाहर ढूंढेंगे कि स्कूल में क्या हो रहा है या स्कूल का सिस्टम, स्कूल का सिस्टम टाइम लेगा, लेकिन आप घर में क्या कर रहे हैं, आप ऐसा अपनी काम के बारे में इनको क्या समझा रहे हैं, आप क्या इनको बता रहे हैं कि उनकी पढ़ाई के लिए वो खुद प्रेरित हों, वो खुद लोगों को देखकर उनको लगे कि हाँ मुझे ऐसे इंसान की तरह बनना है। बहुत सारे मैं जानती हूँ लड़कियाँ हैं, लड़के हैं, यंग हैं, जो भी उनकी उम्र है, वो देखकर उनको एक ये फीलिंग होना चाहिए कि अगर मैं शेखावाटी से बिलोंग करती हूँ, हम हम भी माहौल भी हमारा जो फतेहपुर में जैसा था वैसे ही वैसे ही सिचुएशन से हम आए हैं, लेकिन अलग क्या बातें थी। तो उसमें एक सबसे ज़्यादा मैं जो बहुत इम्पोर्टेंट समझती हूँ वो ये है कि हमारे घर में आ, मेरे फादर जो हैं उनको पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो उनकी वजह से हमेशा हमारे घर में जो लाइब्रेरी रही है आ, वो हमारे पास बहुत सारी किताबें हमेशा होती थी। तो वही कभी लगता नहीं कि लाइक कभी ये होता नहीं है कि मैं मेरे पास कोई किताब नहीं है जो मैं पढ़ रही हूँ। और इनफैक्ट इन दिनों में कभी कभी मैं एक वक्त में तीन या चार किताबें साथ पढ़ती हूँ। एक किताब मेरे ऊपर वाले रूम में, एक किताब बैग में होती है, तो अगर बाहर किधर भी गाड़ी में हो या ट्रेन में वगैरह तो उधर उस वक्त मैं पढ़ लेती हूँ। तो एक साथ ये तीन चार अलग अलग टॉपिक की किताबें हैं, लेकिन आ, हमेशा जब किताब पढ़ते हैं तो ये सोचती हूँ कि कितना सारा है अभी तक सीखने को। और ये छोटी सी चीज़ है घर में किताबें होना, घर में किताबें पढ़ने को पढ़ने को एंजॉय करना, लेकिन यही एक चीज़ है जो आपको बहुत अलग कर देती है बहुत सारे लोगों से। तो यही है कि जब लोग सोचते हैं उनको हमेशा लोगों को एक ये लगता है कि हाँ इसलिए पढ़ाई की क्योंकि आप तो अफोर्ड कर सकते हैं ये मास्टर्स करना, लेकिन ये सिर्फ एक पैसे की बात नहीं है, ये सिर्फ एक ऐसी बात है, हमारे साथ बहुत सारे लोगों ने ग्रेजुएशन किया है लेकिन सब अलग अलग लेवल पर है। आपकी खुद की सोच क्या है आपकी ज़िंदगी के लिए। और मैं एक आजकल के जो जो टाइम चल रहा है उसको देखकर बोलूँगी कि आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम किताबों में हमारा इंटरेस्ट हो, नई बातें सीखने में इंटरेस्ट हो, लेकिन ये ये बात भी हम याद रखें कि हर चीज़ में हम कोशिश करें कि पॉजिटिव रहें। क्योंकि मैंने इतने लोगों को देखा है जो मतलब डॉक्टरेट की डिग्री है उनके पास, लेकिन ये सारी पढ़ाई करके जब दिल में किसी भी चीज़ के लिए, किसी लोगों के लिए या कुछ नफ़रत होती है तो आपका सारा जो आपका काम है वो ज़ाया हो जाता है। तो बहुत सारी बातें हैं, ये सिर्फ एक डिग्री लेने की बात नहीं है, ये हमेशा मतलब एक ऐसी चीज़ है जो हर रोज़ हमारी एक एक कोशिश होती है कि हम अच्छे इंसान बने, हम नई बातें जानें और बातें सीखें, लेकिन हम अच्छे इंसान बनें। सो, बच्चों को लेकर यही है कि अगर आप खुद शुरुआत करेंगे उनको अच्छी बातें सिखाने के लिए और ख़ुद जब सीखेंगे और अच्छी बातें, तो तब उनको एक वो समझ होगी कि अच्छा मैं अगर ये पढ़ रहा हूँ या मुझे स्कूल जाना है तो स्कूल जाकर मुझे ये चीज़ मिलेगी या स्कूल जाकर मैं और आगे इसलिए बढ़ पाऊँगा। जब वो स्कूल जाएंगे अगर वो टीचर कोई सही नहीं है तो अपने आप बच्चों का दिल नहीं लगेगा स्कूल के अंदर। और बस जाते वक्त मैं ये बोलूँगी कि एक क्रिटिसिज्म जो हम आलोचना करते रहते हैं उसको थोड़े कम कीजिए। वो अपने ही बच्चों की तरफ हो, वो दूसरों की तरफ हो, हमें एक ये जो सोच है दूसरों में हमेशा कुछ ना कुछ आलोचना करने की, कुछ ना कुछ उनमें बुराई देखने की, अगर हम सब लोगों में उनकी अच्छाई ही देखते रहें तो वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा। तो चैलेंज आपके लिए ये है। सो बहुत सिंपल सा सवाल है, लेकिन आप सोचिए इसके बारे में, किस चीज़ के बारे में आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं कि मुझे ये चीज़ ज़्यादा अच्छी तरह समझनी है, मैंने इसके बारे में कुछ ऐसे सुना है लेकिन मैं पूरी तरह समझती नहीं हूँ कि ये है क्या, और या कुछ ऐसी चीज़ें जिनके बारे में आप थोड़ा जानते हैं लेकिन आप चाहते हैं कि आप और भी ज़्यादा समझें। तो ये सवाल है। हम हमेशा दूसरों की तरफ देखते हैं कि वो हमारे लिए अलग क्या करेंगे। मैं आपको अभी ये बोल रही हूँ कि मेरे पास अभी ऐसे कॉन्टैक्ट्स भी हैं और अभी ऐसे फैसिलिटीज़ भी हैं कि हम मिलकर कुछ अच्छा कर सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ दूसरों के ऊपर देखना कि वो हमारे लिए क्या कर सकते हैं, उसकी जगह आप ये मुझे बताइए कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनमें आपको दिलचस्पी है, आप उसमें आप उनके बारे में ज़्यादा जानना चाहेंगे, और उसके बाद में मैं इंशाल्लाह उसके बारे में ज़रूर फिर कुछ ना कुछ करूँगी। मेरे दिमाग में कुछ आइडियाज़ हैं, लेकिन मैंने सोचा कि मेरी प्लानिंग करने से पहले मैं आप सब लोगों को पूछती हूँ कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं। तो अगर आपको लगता होता लगता है अभी तक कि कभी बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानना है, लेकिन हमें कभी ऐसा मौका नहीं मिलता, कभी you know अच्छे लोगों से uh, मिलने का या फिर उनको, उनके साथ बातचीत करने का। तो ये मैं आपको दे रही हूँ एक मौका, एक अपॉर्चुनिटी है, आप मुझे बताइए और मैं ईमेल एड्रेस भी इधर टाइप कर देती हूँ। तो अगर आप ये ईमेल पे भी मुझे भेजेंगे अपने कोई भी मैसेज इन टॉपिक्स के बारे में तो मैं ज़रूर उनको पढ़ूँगी। आज का टॉपिक यही और इंशाल्लाह अगले टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।